संत कबीर के जीवन मुल्य एवं समाज दर्शन के विशय पर हुई दो दिवसे राश्टिय शोध संगोष्टी के आयुजन में पहुचे ग्रह मंत्री ने रामायन की चौपाई का उधारन देते हुए कहा कि श्रोता वक्ता को ज्यानी होना चाहिए आजादी की 75 वी अमरिद महुसों के तहट दो दिवसी राश्टी शोध संगोष्टी का आयुजन किया गया जिसमें सेट आर सी एसकला एवं वाडिज महाविद्यालाई दुर्गवो हेमचन यादा विश्विद्यालाई की सयुग तत्वाउधान में संत कबीर के जीवन मुल एवं समाद दर्शन के विशय में संगोष्टी कायुजन किया गया इसी कड़ी में कायक्रम के समापन पर पहुंचे 36 शासन की ग्रीमंतितामधर साहु ने संत कबीर दास की जीवने पर प्रकाश डाला साथ ही अपने संबोधन में रामायन की चौपाई का उदारन दिते हु वे शुरोताव वक्ता को ग्यानी होना चाहिए के बारे में कहा और हम लोग ऐसा मानकर चलते हैं चाहे भारत वरत्रो हो यह बिद्में दिधार न्संप्रगाए की गाते हैं उंस सबसे अलग हटकर कबीर की वानी इसे हम लोक रॉष्सय कबीर आज में जो विक्रितियां हैं गुराई जाएंगे जूर बोगव और विक्ति का जीवन बहुत अच्छा होगा खवीर की वानियों को जीवन में आपके साथ करें इस बात का उलेख हम सब ने किया इसी पर आज की सोनोज ठीक है तो लंबे समय से सोच पिट के मांग चल रहा है सरकार जब जैसा नियुक्ति मांग रखा दिया है Grand ACN News के लिए दुर्गसे नसीव फारुकी की रिपोर्ट